कि यह गाई इस कैसे हैं आप लोग सो आज के लेसन बहुत यदा इंपॉर्टन और इंट्रस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज के लेसन में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ऐसे 10 एपस के बारे में जो एपस अगर आप एक गिटारिस्ट है तो आप लोगों के फॉन म आप लोगों की बहुत करेंगे सो अगर आप लोग चाहते हैं ऐसे एपस के बारे में जानना सो इस वीडियो को पूरा एंट देखना हर एक एप का अपना अपने एक स्पेसिविक पार्ट है जो बहुत इंपॉर्टन है सो आप लोगों को जानना बहुत जरूरी है सो सबके जो डाउनलोड लिंक से में नीचे प्रोवाइट कर दूँगा आप लोग सारे अपस डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो को पूरा एंट देखना बहुत इंपॉर्टन है ठीक है सो वीडियो स्टार्ट करते हैं पर उससे पहले मां आप लोग सो बोलना चाहता हूँ अगर अपसे बहुत सारी प्लेइस मेरे चैनल में मिल जाती है तो आप लोग प्लेइस में जाकर चेक कर सकते हैं टॉप वीडियो प्लस आप लोग के लिए मैं अब यह भी एक गिटार कोर्स बेस्टार्ट कर रहा है इस यूट्यूब चैनल में जहांब मैं जो गिटारिस्ते जि को सस्क्राइब प्लेइस में जाएगा आप लोग उसे जॉइन कर सकते हैं और आप लोगो बहुत बेनेफिट मिलेगा ठीक है और प्लस अगर आप लोगो देना हूं वहाँ पर मैं कैसी वीडियो अप्लोड मानना हूं तो सिंपली आप लोग प्लेइस में जाएए वहाँ पेड मेंबर्स वाली वीडियो में आप लोग चेक कर सकते हैं वहाँ के थमनेल्स और टाइटल्स और आप लोग डिसेजन दे सकते हैं कि आप लोगो चॉइन करना है या नहीं करना है ठीक है तो यह हुई बात दूसरी अब बात करते हैं हमारे लेस्न के बारे में जो है पॉन का एक दीगे से स्क्रीन रिकॉर्डिंग जहांप हमने आप लोग टेमपो एपका इंटरफेस खोल लगए तो यह कुछ ऐसा दिखाई देता है आप लोग को सिंपली करना होता है कोई सा भी सौंग आप लोग को पूट करना है इसमें जैसे आप इसमें सौंग करते है आप लोग इसके साथ सौंग के साथ बहुत साही चीह कर सकते हैं आप लोग सौंग में पहली बाद तो मारकर्स लगा सकते हैं कि आप लोग को कहीं पर लूप बनाना होता है हम लोग को एक ही पार रेगूलर बैसिस पर सुनना होता है हम लोग को सुनना होता है कि आप क्या बज़ रहा है या फिर उसके साथ play करना होता है तो हम लोगों को छोटे पार्ट को वापिस repeatedly बजाना होता है तो वह काम आप यहाँ पर कर सकते हैं प्लस आप लोग यहाँ पर जो tempo है जैसे कि इसका नाम tempo है तो मतलब आप लोग यहाँ पर tempo set कर सकते हैं BCB song का 20 से लेके 250 तक ठीक है तो आप लोग song को बहुत slow और बहुत fast कर सकते हैं without really changing the pitch ठीक है तो आप लोग को जरूरी नहीं कि आप लोग के गाने की pitch change होगी pitch बिल्कुल सेम रहेगी जिस scale में वो song बज़ रहा है उसी scale में रहेगी बस आप लोग की speed है वो slow या fast होगी तो बहुत ही प्यारा app है जब आप लोग कोई guitar solo की practice कर रहे होते हैं जैसे किसी अच्छे song की जैसे anesthesia या ऐसे किसी song की जो fast है ऐसे किसी song की अगर आप लोग guitar solo की practice कर रहे हैं तो आप लोग को यह app बहुत help करेगा प्लस किसी भी song में markers लगाने जिससे आप लोग loop बना सकें ठीक है बहुत प्यारा app है आप लोग इसको पकड़ डॉट करने चाहिए second app के बारे में बात करेंगे जो app आप लोग को हलका सा सुनने में हैरानी होगी बट यह app आप लोग के बहुत help आएगा second app है mx player अब mx player कैसे काम आएगा मैं आप लोग को बता तो ठीक है जैसे youtube में आप लोग ने कोई video देखी जो बहुत ही प्यारा song था ठीक है एक तोगे tempo जो मैंने आप लोग को first app बता है जहां पर आप लोग song का जो tempo से दाउन कर सकते हैं basically audios का ठीक है वहाँ पर आप लोग वीडियो का काम कर सकते है mx player में हम लोग क्या कर सकते हैं हमने कोई video इंसके पाद हम लोग उसका टाइमिंग चेंज कर सकते हैं साइड में जो icon है उसको आप लोग ने open करा और वहाँ पर जो 1x लिखा अगर आप लोग अगर आप लोग speed कम करते हैं तो आप लोग यह speed कम हजाती है secondly आप लोग यहाँ पर लूप बना सकते हैं जैसे आप लोग आप मारकर से लगाते थे A to B वाला यहाँ भी आप लोग कर सकते हैं वीडियो इंटरफेरेंस में आप लोग वीडियो को slow down वीडियो में marks यह सब कोई ऐसा solo part है जो आप लोगो दिखाई दे रहा है आप लोग उसे slow कर सकते हैं और देख सकते कि बंदा बजा क्या रहा है ठीक है बहुत ही handy बहुत ही प्यारा है यह भी आप लोग इंस्टॉल करना चाहिए और basically 100% 99% जो लोग होंग इस वीडियो को देख रहे हों उनके प app है for metronome वो यह है ठीक है तो इसका नाम ही metronome है और बहुत ही प्यारा app है इसमें आप लोग drum beats के sound change कर सकते हैं आप अपने हिसाप से इसका time signature change कर सकते हैं अपने हिसाप से कौन सी beat आप लोग हाई चाहिए कौन सी beat low चाहिए सब कुछ आप लोग set कर सकते हैं तो off beat songs के यह app मैं बहुत time से उसकर हो करीब 2 साल से ठीक है अब आजाते हैं अपने fourth app में जिसका नाम है guitar tuna तो इसका भी आप लोग बहुत पहले से उसकरते होंगे मैं पक कश्वार हूं कि यह app आप लोगोंने life में कभी न कभी यूस करागा guitar tuna एक ऐसा app है जो कि बिल्कुल free है और य जादा कुछ इसमें अलजीव से frequency और यह सब नहीं दे रखा बस जैसे आप लोगा green हो जाया आप लोगो लगते हैं कि हाँ यह सही है प्लस आप लोग इसमें accuracy mode on कर सकते हैं जहां पर आप लोगो बिल्कुल accurate आप लोग को tuning मिलती है यह जो भी आप लोगी strings है उसकी तो बह metronome भी आता है तो अगर आप लोग ने metronome वाला app डाउनलोड नहीं कर रखा तो यहां पर भी आप लोग मैट्रोम का वग कर सकते हैं बट इसकी कुछ limits है जो real metronome में unlimited है ठीक है तो यह है हमारा fourth app आजाते हम अपने fifth app में जो है हमारा ultimate guitar taps तो यह app भी आप लोग ने बहुत time से use करा होगा अगर आप लोग taps play करते हैं ठीक है कुछ लोग होते हैं जैसे guitarist कुछ बहुत कम 10% guitarist तो जिनको music theory, music read करना आता होगा so maybe उन लोग ने यह app यूज ने कर रहा हूँ but 90% जो लोग होते हैं तो यह app सबने यूज करा हूँ ठीक है यहाँ पर आप लोग अपने genre के साब से लाखो गाने चूज कर सकते हैं अपने playing में और उनके भी बहुत सारे version तो अगर आप लोग एक version पसंद नहारा तो आप लो यूज करना है तो आप लोग एक app कर सकते हैं संगस्टर तो सॉंगस्टर भी बिल्कुल सीम चीज में वक करता यहाँ पह पर आप लोग नोगोगा पसंद नार है सॉंग संद नहीं कर सकते हैं आप लोग अपनी घार त्यक है ज dispd नूग अप लोग पहुत प्यार है और जाते हैं आप लोग को टैप के साथ बात कर लेते हैं अपने 6th एप के बारे में जो है functional air training और यह एप के लिए मैं आप लोग को request करूँगा कि इस एप को आप लोग पक्कार डाउन कर रहे हैं because यह एप आप लोग की जो एर ट्रेनिंग का उसको सुदाने मां जो air training है वो अच्छी हो नहीं चीए और अगर आप लोग की air training को ते अच्छी नहीं है आप लोग चीज़ों को सुनके समझ नहीं पाते कि कौन सी जी अप जारी है कौन सी डाउन जारी है तो यह एप आप लोग के इस एप मां आप लोग को बहुत प्यारे टूल्स मिलते हैं जो आप लोग की air training सुदाने मां आप लोग की बहुत परेंगे कुछ अच्छे fun-loving games जो आप लोग की air training को fun-loving बना देंगे और आप लोग से कुछ ऐसे questions पोसे जाएंगे कि C major के पहले आप लोग को पकाई पकाई डाउनलोड करना आए जाते हैं मैं 7th app में जिसका नाम है smart courts and tools ठीक है तो यह app के तो इतने सारे work है कि मुझे इस app को खोलना ही पड़ेगा सबके जो रिटन है मतलब आप लोग को ढंग से सारे courts आप मिल जाएंगे secondly अगर आप लोग के पा कोई ऐसा court जिससे आप लोग को नाम समय नहीं आ रहा आप लोग ने कहीं देखा अच्छा यह कौन सा court है तो यहां पर आप लोग इस app से question पोछ सकते हैं कि आप लोग ने सि Scales मिल जाते हैं अगर आप लोग को Scales की नेम जानने हो कि यह कौन सा Scale है यह ऐसा कुछ Scale है यह Scale invent हो चुका है यह नहीं हुआ है आप लोग खुद कुछ invent कर रहे हैं तो आप लोग चेक कर सकती कि क्या यह चीज पहले से आज चुकी है नहीं आई यह तीक है जिससे आप भी है इसमें Transposition करने का भी है इसमें Circle of Fifth भी है Air Training के भी टूल्स है प्लेगरांड भी है मतलब जिसमें आप लोग नॉर्मली प्ले का सकते हैं जैसे कुछ एप्स होते हैं जिसमें आप लोग प्ले करते हैं गिटार को वह भी है इसमें प्लेक्टरम भी है Songbook Songless बहुत साइच है ठीक है इन एप्स के जो टूल्स है जैसे कि इसका नाम है Smart Cots and Tools तो इसमें बहुत सारे टूल्स हैं जिनके बारे में आप आराम से डाउनलोड करके खुच जान सकते हैं यहां पर अगर मैं इसके बारे में बताने लग तो रहात हुलेगी ठीक है आजाते है अपने नेक्स को जो कॉट चार्ड होता है वो भी दिखाया है ठंसे हर एक कॉट का बहुत सारे मतलब लैक्स अफ कॉट आप लोग यहां में मिल जाएंगे जितने कॉट आप लोग ने सुने ने गोश्त से जादा कॉट आप लोग सिंगल सी क्ले मिल जाएंगे फिर आप लोग दूशरे क्ले भी देख सकते हैं सिंगल सिंगल कॉट के आप लोग को पांट पांट छे छे इन वर्जस मिल जाएंगे वेरिएशन मिल जाएंगे तो बहुत प्यारा एप है इसको भी आप लोग यूज करना चाहिए मूवी डिक मूवी डिक किटा कॉट ठीक है आज आते हम अपने न अपने आप लोग प्लेगा था ठीक है और बहुत लोग प्लेग नहीं कर पाते और यह सौंग अगर आप लोग यह अप फ्री कर दिया जाए और इसमें एट्स डाल दे जाए तो मैं पक्के दावे कि सकता हूं कि यह अप इतनी उचाहिया चुरेगा कि कोई इसको रोक निस कर रहा है और बहुत प्यारे प्यारे इसके फायदे है ठीक है इस अप को यूज करने के तो मैं कहूंगा कि यह आप लोग एक बार पक्का राए करना चाहिए इसका आप लोग फ्री वर्जन जो है उसमां आप लोग अगर आदे हंटे का प्ले टाइम मिलता है दो बार दिन बड़ी आप कोई नहीं बना सकता ठीक है तो यूजिशियन इस वन अफ दी पैस आजाते हैं अपने 10th एप में जिसके वारे मैं तो सभी जानते हैं क्योंकि हम इस ताइम उसी एप में exist कर रहे हैं मेरी वीडियो एप में आप लोग उस एप में वीडियो देख रहे हैं जि यूट्यूब में आप लोग सिफ मुझे नहीं देख सकते हैं नहीं मतला ऐसी नहीं कि सिफ गिटार ट्यूटर को कुछ निया सीखने के लिए दे सकते हैं प्लस आप लोग को बेकिंग ट्रैक्स मिलते हैं सेकंड लिए आप लोग को ड्रम बीट्स मिलती हैं ठर्ड आप लो करे रखा आप लोगों इंस्टॉल इसके बारे में बताने ज़रूरी नहीं है बट मैं आप लोगो बताना चाहता था कि इस app में भी आप लोगो बहुत साई चीह मिलती हैं, आप लोग क्या गर हैं, आप लोग इंप्रोवाइशन के लिए, आप लोग बैकिंग ट्रैक किसी का भी यहां से निकाल सकते हैं, आप लोग बैकिंग ट्रैक मिल जाएंगे, यह भी बहुत प्यारा टूल है जो आप लोग को इसके बारे में धंक से जानना चाहिए और इसको धंक से यूस करना चाहिए, ठीक है, प्लस अगर आप लोग बहुत प्लस अगर आप लोग बहुत प्लस अगर आप लोग इन अप्स को डाउनलोड करते हैं तो आप लोग बहुत सरी ऐसी चीज़े मिलेंगी जो मैं बता नहीं पाया, बिकॉस हर एक एक एप को डिसक्राइब करने के लिए मुझे एक टाइम चाहिए और यहाँ पाम आप जड़ा टाइम नहीं है, ठीक है, आप लोग बताना आप लोग को कौन-कौन से ऐसे एप से जो आप लोग पहले से यूज़ करते हैं नीचे कमें स्क्राइब कितने ऐसे एप से और कोई ऐसे एप से जो आप मुझे स्रेशन देना चाहेंगे, सो यहाँ पर हम लोग वीडियो एंड करते हैं, अगर आप लोग को वीडियो पसंद आए तो को इस सर्कल में क्लिक मारके, यू कैन सस्क्राइब इस चैनल, वीडियो को लाइक मानने जिससे मुझे पता चलेगा कि कितना आप लोग को हेल्प कर रहा हूँ, इन दो बॉक्सेज में क्लिक मानने एक से आप लोग दूशी वीडियो चेक कर सकते हैं, ठीक है? और मैं आप लोग से मिलता हूँ अगले किसे अच्छे लेशन में हैं, जै हिन, जै भारत, पीस!